एक शीशे की बोतल लीजिए, उसके किनारों पर थोड़ा पानी लगाएँ और एक सिक्का उस पर रखिए। अपने हाथों को जोर से मलिए और फिर बोतल को पकड़े। कुछ देर बाद सिक्का मानो अपने आप नाचने लगेगा। इसका क्या कारण हो सकता है? हाथों को मलने से हाथों में उष्णता का निर्माण हुआ। जब हमने इन्हीं गर्म हाथों से इस कांच की बोतल को पकड़ा, तब वो उष्णता बोतल में स्थानांतरित हुई, जिसके कारण सिक्का हिलने लगा। जब कांच गर्म होती है, तब वो अंदर की हवा को भी गर्म कर देती है। गर्म होने के बाद हवा का विस्तार होता है। चूँकि कांच कठोर होती है, लचीली नहीं होती है, इस कारण बोतल में हवा का प्रसरण होना संभव नहीं होता है। अतः एक मार्ग शेष बच जाता है, सिक्के को उठाना और उसे ही हिलाना। लेकिन सिक्के में वजन होता है, अतः जब अंदर हवा का आवश्यक दबाव निर्माण होगा तभी सिक्का उठता है। अब हम एक थोड़ा फूला हुआ गुब्बारा लेते हैं और वो गुब्बारा कांच के बोतल के मुख पर बांधते हैं। हम ये कांच की बोतल उबलते हुए पानी में रखेंगे। कुछ देर बाद गुब्बारा और फूलने लगेगा। गुब्बारे के अंदर हवा किस प्रकार गई होगी? हमने बोतल को उबलते पानी में डाला था, इस कारण कांच उबलते पानी में गर्म हुई। कुछ देर के बाद बोतल में जो हवा है वो भी गर्म हुई। हवा गर्म होने के बाद प्रसरित होती है और प्रसरित हवा को आगे जाने के लिए कोई अन्य मार्ग न होने के कारण वो गुब्बारे में भर गई। हवा गर्म होते ही वो प्रसरित होती है। क्या आप बता सकते हैं कि हवा ठंडी होने के बाद क्या होता है? क्या हवा संकुचित हो जाती है? अब हम यही फुलाया गुब्बारा लेंगे। आप देख सकते हैं कि मुझे ये गुब्बारा इस बोतल के संकीर्ण मुहाने से अंदर डालने में कितनी तकलीफ हो रही है। इस बोतल में ठंडे पानी और बर्फ का घोल है और इस पानी का तापमान ऋण 10 सेल्सियस है। अब यदि कुछ समय बाद हम गुब्बारे को निकालने की कोशिश करें तो ये हमारे लिए आसान होगा। जब हमने गुब्बारे को उस ठंडे पानी में रखा, गुब्बारा सिकुड़ गया। इसी कारण बोतल से गुब्बारा निकालना हमारे लिए आसान है। इससे हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि हवा गर्म होने के बाद प्रसरित होती है और ठंडी होने के बाद आकुंचित होती है, या हम कह सकते हैं सिकुड़ जाती है। पानी के बारे में क्या कहें? क्या पानी गर्म करने के बाद प्रसरित होता है?
हम इसे प्रयोग द्वारा देखेंगे। हम रिफिल की छोटी सी प्लास्टिक की नलिका लेंगे। नलिका मजबूती से एक ढक्कन में लगाते हैं। साथ ही उसमें एक छोटा सा छेद भी बनाते हैं। अब हम एक बोतल पानी से भरेंगे। उसमें स्याही की कुछ बूंदें डालेंगे, जिससे हम पानी का स्तर जान सके। अब हम इस बोतल को गर्म पानी में रखेंगे। जब हमने इस बोतल को गर्म पानी में रखा, तब भीतर के पानी का तापमान बढ़ने लगा और हम देख सकते हैं कि बोतल के भीतर का पानी गर्म होते ही वो प्लास्टिक की ट्यूब में से बाहर आना शुरू हो गया। पानी गर्म होने के कारण उसका प्रसरण होता है, अर्थात उसे अधिक जगह लगती है। कांच की बोतल का प्रसरण नहीं हो सकता। इस कारण पानी जाने के लिए एक ही मार्ग बच जाता है और वो है प्लास्टिक की नलिका। आप भी ये प्रयोग तेल के साथ कीजिए। क्या पानी की तरह तेल प्रसरित, विस्तारित होता है? क्यों ना आप स्वयं इसकी जाँच करें। अब हम तार लेते हैं। यदि हमने उस तार को एक छोर से गर्म किया तो क्या होगा? तार गर्म होने के बाद प्रसरित होती है और उसकी लंबाई बढ़ने लगती है। क्या आप बता सकते हैं कि रेल की पटरियों में फासला या फिर दूरी क्यों होती है? यदि रेल की दो पटरियों में फासला न रखा जाए तो क्या होगा? सुबह के समय सूरज की गर्मी के कारण पटरियाँ गर्म होकर प्रसरित होना शुरू हो जाएँगी और एक दूसरे को धकेलने लगेगी और रात के समय वे ठंडी होकर अपने मूल स्वरूप में आ जाएँगी और दूसरे को खींचेगी। बार बार के प्रसरण एवं सिकुड़न के कारण दो पटरियों के बीच में जो जोड़ हैं, वे ढीले पड़ जाएँगे और शायद कुछ दिनों के बाद वे दोनों पटरियाँ टूटकर एक दूसरे से अलग हो सकती हैं। दो पटरियों के बीच के फासले के कारण वे एक दूसरे को प्रभावित किए बिना प्रसरित हो सकती हैं। यदि पटरियों के बीच फासला न रखा गया, तब वे टेढ़ी मेढ़ी होने का खतरा बना रहता है। शायद वे मुड़ जाएँ। वर्तमान में इस फासले को एक विशिष्ट पदार्थ से भरा जाता है। इस कारण हम कह सकते हैं कि धूप तथा बार बार रेल के आवागमन के कारण लोहे की पटरी गर्म हो जाती है और इस प्रसरण के लिए दो पटरियों के बीच में खाली जगह छोड़ दी जाती है या रेल की पटरियों में छोटी सी दराज रखी जाती है। जब रेल इन दराजों से होकर गुजरती है, तब हम इन्हें वास्तव में सुन भी सकते हैं। हमने देखा कि तांबे की तार प्रसरित विस्तारित होती है। जब हम तार को गर्म करते हैं, तब उसकी लंबाई बढ़ जाती है। लेकिन क्षेत्रफल के बारे में क्या होता होगा?
एक एल्यूमिनियम की शीट अर्थात चद्दर लीजिए और उसमें एक छोटा सा छेद कर दें। इस छोटे से छेद से यह कंचा आर पार नहीं जा पा रहा। यदि हम इस एल्यूमिनियम चद्दर को गर्म करेंगे तब क्या होगा? वो भी एल्यूमिनियम के छड़ के समान प्रसरित हो जाएगी, परंतु उसका विस्तार सभी दिशाओं में होगा। गर्म करने के बाद अब वो कंचा सहजता से छेद के आर पार जा सकता है। ये प्रयोग अन्य धातुओं के साथ भी करके देखें। सारांश, हमने जाना कि उष्णता का धातु, द्रव और वायुरूप पदार्थों पर क्या परिणाम होता है। पदार्थ गर्म करने के बाद विस्तारित होते हैं और ठंड करने के बाद सिकुड़ जाते हैं। आपकी रोजमर्रा की वस्तु के साथ भी आप ये करके देख सकते हैं। ये प्रसरण और आकुंचन क्यों होता है, ये हम अगली कक्षा में देखेंगे।